Hello everyone, Shri Sundaram academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। MPPSC द्वारा आयोजित आज सहायक कराधान अधिकारी का जो पेपर कराया गया था उसका फर्स्ट पार्ट एमपी और सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से रिलेटेड जो प्रश्न आए हुए थे उसके बारे में हम यहाँ चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश में प्रथम चीनी मिल किस वर्ष एवं किस स्थान पर स्थापित हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1934 रतलाम। रतलाम के जावरा में प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा मध्य प्रदेश वर्ष 2022-23, मध्य प्रदेश वर्ष 2022-23 में राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का अनुमानित किया गया है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option B is right answer 4.56। Next है, ग्रामीण दीनदयाल अंत्योदय योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है स्वरोजगार तथा कौशल विकास प्रदान करना। तो ग्रामीण दीनदयाल अंत्योदय योजना का जो मुख्य उद्देश्य रहा है वह स्वरोजगार तथा कौशल विकास प्रदान करना था। अगर आप लोगों ने हमारा पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है, जो कि खास तौर पे हमने assistant professor का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए हमने एक सीरीज शुरू की है जिसका पहला पार्ट हम पहले ही हमारे चैनल में डला हुआ है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप प्लीज़ उसको देखें और विजिट करें, और आप देखेंगे कि ये प्रश्न दोबारा रिवाइज किया गया है, जो कि फॉरेस्ट के मेन फॉरेस्ट पेपर में जो प्रश्न पूछा गया था आयोग द्वारा पहले भी, उसे फिर से यहाँ पे रिवाइज किया गया है। आप लोग ज़रूर पार्ट फर्स्ट देखें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की। यहाँ पे हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 में कितने देशों का ग्रुप शामिल किया गया है? तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है चंद्रयान 3। चंद्रयान 3 का कुल द्रव्यमान, यहाँ पे देखिएगा द्रव्यमान की बात किया है, तो चंद्रयान 3 का कुल द्रव्यमान कितना था? तो 3900, ठीक है, 3900 किलोग्राम इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का संस्थापक देश नहीं है? इसका सही आंसर हो जाएगा तुर्की। नेक्स्ट, 2023 में G20 की पहली संस्कृति कार्य समूह CWG की बैठक किस शहर में आयोजित की गई है? इसका सही आंसर है खजुराहो। मध्य प्रदेश के खजुराहो में इसका पहला आयोजन किया गया था। अमन सहरावत जो खबरों में नजर आए थे, निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित थे? तो इनका संबंध कुश्ती से था। इनका संबंध जो है तो कुश्ती से था। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है, मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष अधिकतम कितने विक्रम पुरस्कार दिए जाते हैं? तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में मापवा योजना का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इस मापवा योजना का संबंध महिला कृषकों को कृषि तकनीक चुनने संबंधी प्रशिक्षण देने से रिलेटेड है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में संचालित गौ सेवक प्रशिक्षण योजना, गौ सेवक प्रशिक्षण योजना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी, पशु चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराना एवं शिक्षित बेरोजगार युवाओं को रोजगार देना। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ हमारा नेक्स्ट है आ गया है ध्रुपद गायिका। ध्रुपद गायिका असगरी बाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म बिजावर पन्ना में हुआ था। ठीक है ना, तो इसमें से बिजावर ऑप्शन आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है, वर्ष 2022 में भारत का G20 Sherpa किसे नियुक्त किया गया? तो इसमें अमिताभ कांत जी को भारत का G20 Sherpa नियुक्त किया गया है वर्ष 2022 में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस गेट को यूनिवर्सल गेट कहा जाता है? तो इसमें हमारा ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, रेडियो संचार किसके द्वारा संभव बनाया गया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें हमारा सही आंसर है टायोड ट्यूब, ये हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता की तकनीक जो सर्च प्रक्रिया की दक्षता में अभिवृद्ध करती है क्या कहलाती है? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा होरिस्टिक, होरिस्टिक इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके सफल क्रियान्वयन के लिए ICT के बुनियादी ढांचे को स्थापित करने की आवश्यकता है? तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ई गवर्नमेंट। नेक्स्ट है, कौन सी सोशल नेटवर्किंग साइट मुख्य रूप से पेशेवर नेटवर्किंग एवं नौकरी की खोज पर केंद्रित है? आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे एक बार फिर प्रश्न रिवाइज हुआ है। हमारा जो पार्ट 1 है उसमें हमने आपको बताया था कि आयोग द्वारा पूछे गए प्रश्नों में से ये प्रश्न फिर से रिवाइज किया गया है, इसलिए आप लोग इस सभी सीरीज को ज़रूर देखें और आप खुद पाएंगे कि ये आपके लिए कितना उपयोगी और लाभदायक है। नेक्स्ट है, स्टेनोग्राफिक तकनीकों का उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा डेटा हाइडिंग में, डेटा हाइडिंग में। नेक्स्ट है, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक, निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक डेटा गोपनीयता सुनिश्चित करती है एवं प्लेन टेक्स्ट को सॉफ्ट साइफर टेक्स्ट में परिवर्तित करती है? तो निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक डेटा गोपनीयता सुनिश्चित करती है एवं प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में परिवर्तित करती है? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा डेटा एन्क्रिप्शन। डेटा एन्क्रिप्शन इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी। ठीक है, नेक्स्ट है, नेक्स्ट हम देखते हैं, एक इमेज फाइल को स्टोर करने के लिए निम्नलिखित में से किस फाइल का एक्सटेंशन का उपयोग होता है? तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, JPEG। आप लोग JPEG का फुल फॉर्म ज़रूर देख लीजिए और कमेंट में हमें बताएं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, दो मेल सर्वरों के मध्य सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग होता है? यहाँ पे दो ऑप्शन सही हो सकते हैं, ऑप्शन ए या फिर ऑप्शन बी। इसमें अभी थोड़ा सा डाउट है और हम आयोग की आंसर की का भी वेट कर लेंगे, देखेंगे एक बार। पर फिलहाल हमारे द्वारा ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि जो डाटा अवेलेबल है उसके अनुसार ऑप्शन ए और ऑप्शन डी दोनों ही सही ऑप्शन है इसके। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, ईबे एक उदाहरण है। तो ईबे किसका उदाहरण है? ई शॉप्स का। ई शॉप्स का ईबे क्या है? ईबे जो है तो ई शॉप्स का उदाहरण है। नेक्स्ट है, कौन सा ताम्रपाषाणकालीन पुरा स्थल मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है? तो ऑप्शन बी जोरवे। जोरवे कहाँ की ताम्रपाषाणकालीन पुरा स्थल है? तो ये महाराष्ट्र की है। नेक्स्ट देखते हैं, नवशाह सांक चरित, नवशाह सांक चरित किस परमार शासक के जीवन पर आधारित पुस्तक है? तो ये सिंधुराज, सिंधुराज जो कि परमार शासक है उनके जीवन पर आधारित पुस्तक है। ठीक है, अगर आप लोगों को पता है कि नवशाह सांक चरित रचना किसके द्वारा लिखी गई है तो हमें बताएं और कमेंट करें। और पद्मगुप्त के द्वारा जो है तो नवशाह सांक चरित रचना की गई है, जिसमें सिंधुराज का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है, उज्जैनी भुजंग। उज्जैनी भुजंग किस कलचुरी शासक को कहा जाता है? Option A Yuvraj Dev, Yuvraj Dev. Next है, जबलपुर से प्रकाशित होने वाले साप्ताहिक पत्र कर्मवीर के प्रथम संपादक कौन है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है माखनलाल चतुर्वेदी। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के किस जिले में नागा जी का मेला आयोजित किया जाता है? तो मुरैना में। नेक्स्ट है, पंडित कुमार गंधर्व। पंडित कुमार गंधर्व किसके लिए प्रसिद्ध हैं? इनका संबंध किस चीज़ से है? नृत्य से है, संगीत से है, वादन से है, या सितार वादन या बांसुरी वादन? तो इनका संबंध शास्त्रीय संगीत से है। अगला है हमारा कि रानी अवंतीबाई लोधी एवं ब्रिटिश सेना के मध्य युद्ध किस स्थान पर हुआ था? तो ये खैरी का युद्ध हुआ था, खैरी का युद्ध। नेक्स्ट है, नौरता लोक नृत्य का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका संबंध है बुंदेलखंड। नेक्स्ट है, हूण शासक मिहिरकुल को परास्त करने वाले यशोधर्मन का संबंध किस राजवंश से है? तो इसका संबंध औलिकर राजवंश से है। नेक्स्ट है, दतिया जिले में स्थित सोनगिरी तीर्थ स्थल किस धर्म से संबंधित है? तो इसका संबंध जैन धर्म से है। इसका संबंध जैन धर्म से है। दतिया जिले में स्थित सोनगिरी तीर्थ स्थल किस धर्म से रिलेटेड है? तो इसका संबंध जैन धर्म से है। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित राष्ट्रीय उद्यान का क्या नाम है? तो माधव राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खनिज विकास निगम द्वारा मध्य प्रदेश के मझगवां क्षेत्र से किस खनिज का उत्खनन किया जाता है? तो इसमें हमारा ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, खीरा के लिए है। सॉरी हीरा के लिए है, सॉरी। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा फोटोवोल्टिक सौर ऊर्जा प्रोजेक्ट किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है हमारा ऑप्शन डी, रीवा जिले में ये है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना किस राज्य के साथ संयुक्त परियोजना नहीं है? आपको क्वेश्चन बहुत आराम से और बहुत ध्यान से पढ़ना है कि उसमें है लिखा है या नहीं लिखा है। कभी कभी जल्दबाजी के कारण हमारे कुछ प्रश्न ऐसे भी गलत हो जाते हैं। तो इसमें से हमारा ऑप्शन सी बरगी परियोजना जो है तो किसी भी राज्य के साथ संयुक्त परियोजना नहीं है। नेक्स्ट है, यहाँ पे जोड़ी मिलाने के लिए है और सही कूट का चयन करना है। तो बाण सागर जो है तो सोन नदी से रिलेटेड है, गांधी सागर चंबल से, इंदिरा नर्मदा से और माता टीला बेतवा से। तो हम देखेंगे कि हमारा पहले का तीसरा किस में है, तो पहले का तीसरा जो है हमारा बी ऑप्शन में है, तो हमें ज़्यादा कहीं जाने की ज़रूरत ही नहीं और सीधे इसी को टिक कर देना है। नेक्स्ट है, कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? नहीं है। तो कौन सी नदी गंगा की सहायक नदी नहीं है? तो वैनगंगा। नेक्स्ट है, राज्यपाल नियुक्त होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो 35 वर्ष। संविधान के अनुसार राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम एवं न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो इसकी अधिकतम संख्या 500 और न्यूनतम 60 होनी चाहिए। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। अगला है हमारा प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत एवं मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी थी? तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला है सामुदायिक विकास योजना। तो सामुदायिक विकास योजना कब लागू की गई थी? 2 अक्टूबर 1952 में। सॉरी, एक बार फिर प्रश्न आयोग द्वारा रिवाइज हुआ है यहाँ पे, और ये आप जब देखेंगे हमारे पहले सीरीज़ में तो उसमें हमने आपको बताया है, और जिस प्रश्न के बारे में हमने डिस्कस किया था वो आज यहाँ पे फिर से देखने को मिल रहा है, जो आज कराधान सहायक कराधान ऑफिसर्स के लिए जो लोक सेवा द्वारा पेपर कराया गया है उसमें ये प्रश्न फिर से दिया गया है। पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य क्या सुनिश्चित करना है? तो इसका पहला, विकास में जनभागीदारी और लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। तो ऑप्शन नंबर सी, ऑप्शन सी जिसमें पहला और तीसरा हमारा आंसर छुपा हुआ है, तो इसमें टिक करना है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री कन्या विवाह निकाह योजना में कितनी राशि वधू के खाते में चेक द्वारा प्रदान की जाती है? तो 55,000। नेक्स्ट है इसका और आखिरी आज का प्रश्न है। दोस्तों, हो सकता है कहीं मेरी जुबान लड़खड़ा गई हो या मैं कहीं पे अगर कुछ गलत बोल गई हूँ तो प्लीज़ आप हमें बताएं, और हमारे द्वारा यह प्रयास निरंतर किया जाएगा, बशर्ते आप सभी का सहयोग और प्यार चाहिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे इस चैनल को लाइक, कमेंट और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज का हमारा लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश के किस शहर में जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय स्थित है? तो जबलपुर में। 1964 में जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। ठीक है, thank you so much. बने रहिए Shree Sundaram Academy के साथ और प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। Thank you.